हाई फ्रेंट्स आज किस वीडियों में आपको बता हूँ कि आप CSE से अपना ITR फाइल कैसे कर सकते हैं तो फ्रेंट्स अगर आप एक CSE संचालक है तो आपको बता देदा हूँ अगर हम एक CSE संचालक है तो आपको ITR फाइल करना है यानि कि income tax return फाइल करना हर साल जरूरी होता तो income tax return फाइल एक अपरेल से स्टार्ट हो जाते हैं एक अपरेल से लेकर 31 जुलाई तक आप अपना ITR फिल कर सकते हैं CSE से ITR फाइल करने की प्रोसेस बहुत ही सिंपल है तो चलिए आपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि अपना ITR आप CSE से कैसे फिल कर सकते हैं तो ITR भरने के लिए सबसे पहले आपको डिजिटल सेवा पोर्टल म counting कर लेना है लोगनोस नहीं के बाद को सेर्च पर किलिक करना है और यहां बार साच करना है टेक्स टि देखनी मिल जाएगी, यहाँ पर आपको BLE का पूरा नाम बरना है, उसके बाद BLE की email आड़ी यहाँ पर डालनी है आपको और उसके बाद BLE मोगा number यहाँ पर आपको दर्ज कर देना है, उसके बाद यहाँ पर आपको pen card number डालना है BLE का, उसके बाद जैसी आप टैप पर प इसके बाद यहाँ पर मोगा number आजाएगा, email ID आजाएगी, pin code आजाएगा, address मुझे यहाँ पर बरना पड़ेगा, तो यहाँ पर जो भी address रहता है, वो यहाँ पर दर्ज कर देना है, उसके बाद नीचे मेरी bank account details आजाएगी, जिसमें मेरा account number और account type सारी चीज़े आजाएगी, एक से ज्यादा account होते तो मैं यहाँ add more पर click करके, मैं दूसरे account को भी यहाँ पर add कर सकता हूँ, तो यहाँ पर मेरे तीन account से तीनों account मैंने यहाँ पर दे दिये है, उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको other options में लेंगे, तो यहाँ पर salary income पूछे जाएगा, capital gain transaction, business income, यहाँ पर house property income, तो यहाँ पर हमारा business income है, यहाँ हम CST से काम कर रहा है, self-employed है, तो यहाँ पर ES पर हमें click करना है, उसके बाद यहाँ पर पूछा जाएगा, आपकी sales जो 20 लाग से अधिक है या 20 लाग से कम है, तो यहाँ पर आप जो भी को अपलोड करना होगा, तो JPG यह फिर PDF format में आप अपने pen card को 300 kb से कम में अपलोड कर सकते हैं, उसके बाद यहाँ पर आपको assessment year चुनना है, तो इसमें आपर आप देख सकते हैं, assessment यह 24 25 को आप सेलेक्ट करेंगा है, final CLAR 2023, assessment year 2024, उसके बाद यहाँ पर declaration को सेलेक्ट करना और summit करना है, summit करने से पहले नीचे आपर आपको प्लान दिखाई दे रहा होगा, 544 रुपए फीज कटेगी, जिसमें GST रहेगी 97 रुपए, और BLE कमिशन इसमें 207 रुपए रहेगा, 435 लगबग आपके बॉलिस से डिटेक्ट होगे, तो यह पर जो उपर आप दे सेलेक पर किलिक कर देना है, summit पर किलिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं, हमारे जो बॉलेट से कटेंगे, 435 रुपए कटेंगे, सेल अमाट 642 रुपए आ रही है, तो यहाँ CST के पासपर्ट को दर्च किया, आमने देन उसके बाद बॉलेट को दर्च करेंगे, और पे प अथेंटिकेशन देना है, तो इसमें आप मोबाल पर एक OTP भेज के एफाल का अथेंटिकेशन दे सकते हैं, दूसरा यहाँ पर आपको अपना 26 AS form डाउनलोड करके यहाँ अपलोड करना होगा, तो नीचे send OTP पर किलिक करेंगे, और उसके बाद जो भी मोबाल नंबर है व आपको मोबाल पर OTP बेजा जाएगा, तो आपका 26 AS form है, वो Automatic Income Tax की website से इंपोर्ट कर लिया जाएगा, आपको कहीं भी अपलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, 26 AS form है, successfully import हो चुका है, आप यहाँ प्रोसीड पर किलिक करेंगे, प्रोसीड पर किलिक करने के बाद आप देख सकते हैं, transaction done successfully, उसके बाद यहाँ पर transaction number आ जाएगा, तो भी हमारी amount है, वो आ जाएगी, और यहाँ पर transaction की date and time भी आ जाएगा, हमारा जो ITR successfully फिल हो चुका है, यहाँ पर देख सकते हैं, you can now check your ITR and download, computation of income tax using BLE tax dexboard, तो यहाँ पर आपको BLE tax dexboard पर किलिक करना ह उसके बाद यहाँ आप जो text to win की website open ओकर आ जाएगी, यहाँ पर something went wrong लिक कर आता है, तो अगैंसे यहाँ पर आपको digital shiva portal पर जाकर text to win की website को open कर लेना है, उसके बाद दुबारा से login भी digital shiva connect पर किलिक कर देना है, अब यहाँ पर CAC ID से आपको login कर लेना है, login करने के बाद यहाँ चोविस का उसका TDS not updated status आ रहा है, जब यहाँ पर आपका ITR successfully fill हो जाएगा, तो यहाँ पर in verified लिखकर आ जाएगा, यहाँ फिलिंग लिखकर इस तरीके से आ जाएगा, जब generate लिखकर आ जाएगा, तो यहाँ पर आपको download पर किलिक करना है, competition, इस पर किलिक करेंगे, किलिक करने के बाद जो आपका totally ITR है, वहाँ आपर कुछ इस तरीके का निकल कर आ जाएगा, तो फ्रेंट से यहाँ पूरी process आप इस तरीके से CSC से अपना ITR fill कर सकते हैं, आपको यहाँ पर कुछ बेसिक जानकारी देनी होगी, देन उसके बाद जो टेक्स टूबिं की टी से भी डाउनलोड कर सकते हैं, या आप इस वीडियो में फिलाल इतना ही, आपको वीडियो मताओी जानकारी काफी अच्छे समझ में आ गई होगी, कुछ भी question रह जाता हो तो नीचे comment कर सकते हैं, तो जैसे CSC में हर साल ITR fill करना compulsory रहता है, वैसे CSC में आपको हर साल अपना